हेलो दोस्तों, good morning, welcome to VIVAN STUDY. दोस्तों आज है 16 सितंबर 2020 और 16 सितंबर 2020 तक जितने भी most important top 10 current affairs बनते हैं उन पर हम डिस्कशंस करेंगे और इनसे रिलेटेड जो भी फैक्ट और तथ्य होंगे उन पर भी हम चर्चा करेंगे। तो पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है, कंटेंट हेल्पफुल लगता है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकॉन प्रेस कर लें ताकि जैसे ही हमारे पास से नेक्स्ट कम्पिटिटिव वीडियो या डेली करंट अफेयर्स की वीडियो अपलोड हो उसकी लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। और अगर आपने हमारे चैनल को पहले से ही सब्सक्राइब कर लिया है तो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों, अपने फ्रेंड्स को शेयर करें। और आज की जो करंट अफेयर है इसकी pdf file आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। pdf file आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं आज की करंट अफेयर पर। तो गाइस आज करंट अफेयर स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक इंपॉर्टेंट बात करना चाहूँगा। इंपॉर्टेंट बात यह है कि मैंने कुछ दिन पहले एक नए फॉर्मेट में करंट अफेयर्स को स्टार्ट किया था, लेकिन उसमें कुछ ऑडियो इश्यूज़ आ रहे थे, इसकी वजह से मुझे रोकना पड़ा और ये पुराना फॉर्मेट चालू करना पड़ा। तो मैं उस पर काम कर रहा हूँ, जैसे ही वो इशूज़ सॉर्ट आउट होता है मैं उसी फॉर्मेट में करंट अफेयर लाना शुरू कर दूँगा। तो आज का जो करंट अफेयर का पहला क्वेश्चन है, सबसे पहला क्वेश्चन है, इंजीनियर्स डे किस दिन मनाया जाता है? तो ये दिन बहुत इंपॉर्टेंट होता है, जो हर साल इंजीनियर्स के जो इंजीनियर्स होते हैं इनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट दिन है और ये हर साल 15 सितंबर को मनाया जाता है। अब ये मनाया क्यों जाता है? एक इंडिया के एक इंजीनियर हैं जिनका नाम है एम विश्वेश्वरैया, इनकी जयंती के मौके पर हर साल 15 सितंबर को इंजीनियर्स डे मनाया जाता है। ये आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये है सर एम विश्वेश्वरैया, इन्हीं की जयंती के मौके पर हर साल इंजीनियर डे मनाया जाता है। और मैंने बताया अभी कि विश्वेश्वरैया पूरी दुनिया के इंजीनियर्स के लिए एक मिसाल हैं और इनका जन्म जो है 15 सितंबर 1861 को मैसूर के कोलार जिले स्थित चिक्काबल्लापुर तालुक में एक तेलुगु परिवार में हुआ था। उनके पिता श्रीनिवास शास्त्री संस्कृत के विद्वान और आयुर्वेदिक चिकित्सक थे। और जो एम विश्वेश्वरैया यानी जो जिनका जिनका मैं जिक्र कर रहा हूँ, जिनके बारे में बात कर रहा हूँ, इस साल 1955 में इनको भारत के सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। तो अब आप समझ गए होंगे कि 15 सितंबर यानी इंजीनियर डे कब मनाया जाता है। तो इंजीनियर डे 15 सितंबर को हर साल मनाया जाता है एम विश्वेश्वरैया की जयंती के मौके पर। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है और करंट अफेयर्स की आज की जो करंट अफेयर है इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्वेश्चन कह सकते हैं। भारत को अगले कितने साल के लिए आर्थिक और सामाजिक परिषद यानी इकोसॉक की एक संस्था यूनाइटेड नेशन के commission on state of humans का सदस्य चुना गया है? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसलिए है क्योंकि इंडिया को चुना गया है, अपनी कंट्री को चुना गया है, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो बताना है कि भारत को अगले कितने साल के लिए आर्थिक और सामाजिक परिषद इकोसॉक की एक संस्था जिसे बोलते हैं यूनाइटेड नेशंस के commission on states of human का सदस्य चुना गया है। तो ये चुना गया है 4 साल के लिए, इसको भारत को 4 साल के लिए जो है इसका सदस्य चुना गया है।
ठीक है, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, इंडिया को चुना गया है तो अपने लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है और एग्जाम जो अपकमिंग एग्जाम्स है उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है। तो भारत को United Nation Commission on Status of Women का सदस्य चुन लिया गया है और इस संस्था का सदस्य बनने सदस्य बनने के लिए, मेंबर बनने के लिए इसमें जो थे वो भारत, अफगानिस्तान और चीन तीन देश रेस में थे। भारत जो है चार साल के लिए संयुक्त राष्ट्र का महिलाओं की स्थिति पर आयोग का सदस्य रहेगा और भारत जो है चार साल यानी 2021 से 2025 तक United Nations Commission on Status of Women का सदस्य बना रहेगा। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और अगर हम बात करें कि इकोसॉक की, जिनकी जिनका जिक्र हो रहा है इकोसॉक, तो the United Nations Economic and Social Council, इसकी स्थापना जो है 1945 को हुई थी और इसके हेड कौन है? मोनाजुल, और हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यूयॉर्क, यूनाइटेड स्टेट्स। ठीक है गाइस, तो याद रखिएगा इसको। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जदयू पार्टी के किस सांसद को एक बार फिर से राज्यसभा, जो राज्यसभा होती है इसका उपसभापति चुना गया है? तो उपसभापति किसे चुना गया है राज्यसभा का? तो वो है हरिवंश नारायण सिंह। करेक्ट आंसर हो जाएगा हरिवंश नारायण सिंह। तो हरिवंश नारायण सिंह क्या है? हरिवंश नारायण सिंह लगातार दूसरी बार राज्यसभा में उपसभापति चुने गए हैं और हरिवंश सामाजिक सरोकार की पत्रिका से जुड़े रहे हैं। और अगर हम बात करें हरिवंश नारायण सिंह की, तो आप स्वयं देख सकते हैं ये हैं हरिवंश नारायण सिंह, ठीक है, जो जदयू पार्टी से बिलोंग करते हैं और अभी जो है राज्यसभा के उपसभापति को रूप में इनको चुना गया है। और ये हरिवंश राय सामाजिक सरोकार की पत्रकार पत्रकारिता से जुड़े हुए हैं, मानी ये यानी एक ये, ये प्रकार के पत्रकार भी हैं, ठीक है, और ये पत्रकारिता भी जुड़े पत्रकारिता से भी जुड़े हुए हैं। और वो कौन सी पत्रकारिता है? सरोकार पत्रकारिता, ठीक है। और हरिवंश राय जो जो सॉरी हरिवंश राजनीति में जयप्रकाश नारायण के आदर्शों से भी प्रेरित हैं। और ये कहाँ से हैं? उत्तर प्रदेश के बलिया जिले के सितारा दियाप गांव में 30 जून उन्नीस सौ छप्पन को जन्मे हरिवंश राय को जयप्रकाश नारायण ने सबसे ज़्यादा प्रभावित किया। उन्होंने बनारस हिंदू विश्वविद्यालय से अर्थशास्त्र में एमए और पत्रकारिता में डिप्लोमा की पढ़ाई की। और हरिवंश उन्नीस सौ इक्यासी और चौरासी तक हैदराबाद एवं पटना में बैंक ऑफ इंडिया में नौकरी की उन्होंने। और साल उन्नीस सौ चौरासी में उन्होंने पत्रकारिता में फिर से वापसी की, ठीक है, और बाद में फिर राजनीति में आए। और अभी क्या है, अभी जो है राज्यसभा जो है राज्यसभा के उपसभापति का जो है रूप में इनको चुना गया है। तो किसको चुना गया है? हरिवंश नारायण सिंह को। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार, उत्तर प्रदेश सरकार ने आगरा के निर्माणाधीन मुगल म्यूजियम का नाम बदलकर किसके नाम पर करने की घोषणा की है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा छत्रपति शिवाजी महाराज। तो उत्तर प्रदेश सरकार ने जो है अभी जो वर्तमान में जो उत्तर प्रदेश सरकार है, जो आगरा में एक मुगल म्यूजियम बना हुआ था जिसका नाम जो है मुगलों के नाम पर था, ऐसे कह सकते हैं कि निर्माणाधीन मुगल म्यूजियम का नाम बदलकर उन्होंने किसके नाम पर रख दिया है? छत्रपति शिवाजी के महाराज के नाम पर। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अब ऐसा क्यों है, क्यों है? क्योंकि जो है योगी आदित्यनाथ जो अभी वर्तमान में जो मुख्यमंत्री हैं, इनके अनुसार जो है जो शिवाजी मराठा योद्धा थे और सोलहवीं शताब्दी के राजा छत्रपति शिवाजी, जिन्होंने क्या महाराज ने अपने जीवन के अधिकांश समय मुगलों से लड़ने में और वह अपनी सैन्य विजय के लिए जाने जाते हैं। तो उनके बलिदान, उनकी मेहनत, उनकी जो है जितने भी संघर्ष थे उनको देखते हुए अभी जो ये संग्रहालय बनने जा रहा है, जो म्यूजियम बनने जा रहा है, इसका नाम बदलकर इनके नाम पर रख दिया है। ठीक है, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद रखिएगा कि किस सरकार ने, किस या किस राज्य ने जो निर्माणाधीन मुगल म्यूजियम म्यूजियम का नाम बदलकर छत्रपति शिवाजी महाराज रख दिया है, तो हो जाएगा उत्तर प्रदेश। और ये किसने किया है? योगी आदित्यनाथ ने, उत्तर प्रदेश सरकार ने किया है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फाइव, हाल ही में जापान के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? तो अभी हाल ही में जो है ये चुनाव हुआ है और जापान के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा option A, Yoshihide Suga. Yoshihide Suga को अभी हाल ही में जो है जापान का नया जो है प्रधानमंत्री चुना गया है। और अभी वर्तमान में कौन थे प्रधानमंत्री? यहाँ पे शिंजो अबे थे और शिंजो अबे के बाद योशिहिदे सुगा को जापान के नए प्रधानमंत्री होंगे। तो जापान की सत्तारूढ़ पार्टी जो है किसकी पार्टी है? ये शिंजो अबे की है। और बाद योशिहिदे सुगा को अपना नया नेतृत्व नेता इन्होंने चुन लिया है। अब ये लगभग तय हो गया है कि योशिहिदे सुगा ही जापान के नए प्रधानमंत्री होंगे। तो आप यहाँ पे इमेज में देख सकते हैं, ये हैं शिंजो अबे जो पहले प्रधानमंत्री रह चुके हैं और ये हैं वर्तमान प्रधानमंत्री जिनका मैं जिक्र कर रहा, कर रहा था, योशिहिदे सुगा। ठीक है, एक्चुअली हुआ क्या था, पिछले महीने ही शिंजो आबे ने स्वास्थ्य कारणों से इस्तीफा दे दिया था और इकहत्तर साल के जो योशिहिदे सुगा शिंजो आबे के भी करीबी करीबी माने जाते हैं, नज़दीकी माने जाते हैं और उन्हें नेता चुने जाने के लिए अपनी पार्टी के सांसदों और क्षेत्रीय प्रतिनिधियों के पाँच सौ चौंतीस में से तीन सौ सतहत्तर वोट मिल इनको मिले थे, जिसकी वजह से ये तय हो गया है कि अब जो है योशिहिदे ही जो योशिहिदे सुगा है इनको ही अगला प्रधानमंत्री नियुक्त किया जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। इस नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कह सकते हैं। हाल ही में कार्मिक मंत्रालय ने किसको विश्व बैंक के कार्यकारी निदेशक के रूप में नियुक्त किया है? तो विश्व बैंक ने यानी वर्ल्ड बैंक ने किसे अभी अपना विश्व जो है कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया है या कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया है? तो किसको नियुक्त किया गया है? राजेश खुल्लर को। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। तो विश्व बैंक ने राजेश खुल्लर को अपना कार्यकारी निदेशक के रूप में इनको नियुक्त किया है। तो इंडिया में जो कार्मिक मंत्रालय ने हाल ही में राजेश खुल्लर को विश्व बैंक के कार्यकारी निदेशक के रूप में नियुक्ति दी है और उनकी यह नियुक्ति तीन साल के लिए की गई है।
दोस्तों ये हैं राजेश खुल्लर, स्क्रीन पर आप देख सकते हैं राजेश खुल्लर हैं। इन्हें इन्हें ही विश्व बैंक के कार्यकारी निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया और तीन साल के तीन साल के लिए नियुक्त रहेंगे और वे भारत, बांग्लादेश, श्रीलंका और भूटान से संबंधित मामलों का प्रतिनिधित्व करेंगे, यानी रिप्रेजेंट करेंगे इनको। और विश्व बैंक में 25 ऐसे कार्यकारी निदेशक पूरे विश्व से नियुक्त होते हैं और वर्तमान में मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव के अलावा H S I I D C के चेयरमैन का कार्यभार भी खुल्लर संभाल रहे हैं, इनके पास है। लेकिन अभी हाल ही में इन्हें जो है विश्व बैंक का कार्यकारी निदेशक के रूप में इनको नियुक्त कर दिया गया है। और अगर हम बात करें विश्व बैंक की, जिसका इन्हें कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया गया है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने प्रोवाइड किया इस डिटेल। तो हेडक्वार्टर कहाँ है? Washington DC, America, United States में है। और प्रेसिडेंट कौन है वर्ल्ड बैंक के? डेविड मालपास। और उसकी स्थापना कब गई थी? की गई थी 1944 में, जुलाई 1944। और संस्थापक कौन है? John Maynard Keynes, Harry Dexter White. तो इन लोगों ने जो है इसकी स्थापना की थी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, हिंद महासागर में शांति और सुरक्षा सुनिश्चित करने के उद्देश्य से अमेरिका ने किस देश के साथ एक रक्षा सहयोग कार्य ढांचे पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, मालदीव। तो हिंद हिंद महासागर में शांति और सुरक्षा सुनिश्चित करने के उद्देश्य से अमेरिका ने मालदीव के साथ एक एक रक्षा सहयोग कार्य ढांचे पर हस्ताक्षर किए हैं। और अमेरिकी रक्षा विभाग पेंटागन की तरफ से ये घोषणा की गई है, मतलब ये आदेश जारी किया गया है कि पेंटागन ने कहा है कि फिलाडेल्फिया में 10 सितंबर को दक्षिण और दक्षिण पूर्व एशिया के लिए उप सहायक रक्षा मंत्री रीड वर्नर और मालदीव के रक्षा मंत्री मारिया दीदी ने रक्षा व सुरक्षा समझौते के लिए कार्य ढांचे पर हस्ताक्षर किए हैं। और यह रूपरेखा हिंद महासागर में शांति व सुरक्षा सुनिश्चित करने के उद्देश्य से दोनों देशों के गहरे संबंधों और सहयोग को निर्धारित करने के लिए साथ ही रक्षा साझेदारी की दिशा में आगे की तरफ बढ़ाया गया एक महत्वपूर्ण कदम है। इससे दोनों कंट्रियों को बहुत सारा फायदा होगा, खासकर मालदीव को। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मालदीव। ठीक है, हिंद हिंद महासागर में शांति और सुरक्षा सुनिश्चित करने के उद्देश्य से अमेरिका ने किस देश के साथ रक्षा सहयोग कार्य ढांचे पर हस्ताक्षर किए हैं? तो वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, कंट्री हो जाएगा मालदीव। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर सेवन एट पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, किस देश की टेनिस खिलाड़ी नाओमी ओसाका ने यूएस ओपन के फाइनल मुकाबले में बेलारूस की टेनिस खिलाड़ी विक्टोरिया अजारेंका को हराकर अपना तीसरा ग्रैंड स्लैम जीत लिया है? तो किस कंट्री ने, किस देश की टेनिस खिलाड़ी ने? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा जापान। तो जापान की जो टेनिस खिलाड़ी है जिनका नाम है नाओमी ओसाका, ठीक है, तो नाओमी ओसाका ने यूएस ओपन के फाइनल मुकाबले में बेलारूस की टेनिस खिलाड़ी विक्टोरिया एंजारिका को हराकर अपना तीसरा ग्रैंड स्लैम जीत लिया है। और 22 वर्षीय नाओमी ओसाका इस ऐतिहासिक जीत के साथ विश्व रैंकिंग में तीसरे नंबर पहुंच गई पर पहुंच गई हैं। विश्व रैंकिंग में यानी वर्ल्ड रैंकिंग में तीसरे नंबर पर पहुंच गई हैं। कौन? Naomi Osaka.
तो दोस्तों ये हैं ओसाका, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये है नाओमी ओसाका जो जापान की हैं, टेनिस खिलाड़ी हैं। और नाओमी ओसाका इस ऐतिहासिक जीत के साथ विश्व रैंकिंग में तीसरे नंबर पर पहुंच गई हैं, जैसा मैंने जिक्र किया था। नाओमी ओसाका पहली एशियाई खिलाड़ी बन गई हैं जिन्होंने तीन ग्रैंड स्लैम अपने नाम किए हैं और यूएस ओपन चार ग्रैंड स्लैम टेनिस टूर्नामेंट में से एक है। अन्य तीन grand slam French Open, Wimbledon और ऑस्ट्रेलियन ओपन है। और ये grand slam tournament international tennis federation यानी आईटीएफ द्वारा संचालित किया जाता है। ठीक है, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है कि मतलब वर्ल्ड में तीसरे स्थान पर पहुंच गई हैं और ये जापान की रहने वाली हैं। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। भाई नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में किस राज्य की जलापूर्ति व सीवर से जुड़ी 543.28 करोड़ की विभिन्न परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया है? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में किस राज्य की जलापूर्ति, किस राज्य यानी करेक्ट आंसर हो जाएगा बिहार। तो जो बिहार है, बिहार की जलापूर्ति व सीवर से जुड़ी 543.28 करोड़ की विभिन्न परियोजनाओं का उन्होंने उद्घाटन और शिलान्यास किया है। और ये परियोजनाएं केंद्र की नमामि गंगे और अमृत योजना से जुड़ी हैं। इनमें पटना की बेऊर और कर्म कर्मलिचक सीवर ट्रीटमेंट प्लांट के अलावा सीवान, छपरा, मुंगेर, जमालपुर, मुजफ्फर से मुजफ्फरपुर से जुड़ी परियोजनाएं शामिल हैं। प्रधानमंत्री 10 और 10 दस और 13 सितंबर को मत्स्य विभाग और पेट्रोलियम से जुड़ी कई परियोजनाओं का भी शुभारंभ कर चुके हैं। आपने अभी सुना होगा कि अभी हाल ही में जो है मत्स्य विभाग जो है वो भी बिहार में चालू किया गया है और पेट्रोलियम से जुड़ी कई परियोजनाएं भी यहाँ पे चालू की गई हैं बिहार में। ठीक है, तो इसको ध्यान रखेंगे। और हम बात करें अगर बिहार की तो आप मैप में देख सकते हैं बिहार यहाँ एग्जिस्ट करता है। और बिहार की जो जो है कैपिटल क्या है, पटना। और गवर्नर कौन है, फागू चौहान। और वर्तमान में चीफ मिनिस्टर कौन है, नीतीश कुमार। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट, और कई यही यही भी बात कर लेते हैं इसी क्वेश्चन पर। तो नरेंद्र मोदी ने इसी स्टेट में कई योजनाएं अभी हाल में इन्होंने शुरू की हैं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन नंबर टेन है, कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए किस राज्य सरकार ने माई फैमिली माई रिस्पॉन्सिबिलिटी अभियान शुरू करने की योजना बनाई है? तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि माई फैमिली माई रिस्पॉन्सिबिलिटी योजना किस राज्य ने शुरू करने की योजना बनाई है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र। महाराष्ट्र सरकार ने अभी क्या किया है, कोविड नाइन्टीन महामारी से निपटने के लिए लॉकडाउन कर्व में, जो लॉकडाउन का जो कर्व चल रहा था, ये जो महामारी चल रही थी, इसमें जो परेशानियां हुई, इसमें छूट देने के लिए महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने मेरा परिवार यानी माई फैमिली माई रिस्पॉन्सिबिलिटी अभियान शुरू करने की उन्होंने घोषणा की है। और अभियान का उद्देश्य क्या होगा, अधिकतम लोगों को प्रभावी कोविड नाइन्टीन नियंत्रण के लिए एक नई जीवन शैली अपनाने के लिए प्रेरित करना और वायरस तक पहुंचने से पहले लोगों तक पहुंचने का भी लक्ष्य है, ताकि लोगों को स्वस्थ रखा जा सके, निरोगी रखा जा सके। और 15 सितंबर 2020 को अभियान बीएमसी यानी ब्रह्म मुंबई नगर निगम, मुंबई का जो नगर निगम है जिसे बोलते हैं, उसको बोलते हैं बीएमसी, तो वहाँ के क्षेत्राधिकार ने क्षेत्राधिकार में शुरू किया गया जाएगा ये, और सीएम के मार्गदर्शन के राज्य भर में लागू किया जाएगा इसको, ठीक है। और यहाँ पे हम बात कर रहे हैं महाराष्ट्र की, तो महाराष्ट्र यहाँ देखें, हम मैप में देख लेते हैं, डिटेल यहाँ पे चेक कर लीजिएगा आप, यहाँ पे डिटेल प्रोवाइड की गई है। और अगर मैप देखना चाहें, ये मैप है, तो मैप में महाराष्ट्र यहाँ पे एग्जिस्ट करता है। पहले तो हम बात करें कि महाराष्ट्र स्थापना दिवस कब मनाया जाता है, तो महाराष्ट्र स्थापना दिवस एक मई उन्नीस सौ साठ को हर साल मनाया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और महाराष्ट्र के वर्तमान गवर्नर कौन है? भगत सिंह कोश्यारी। और चीफ मिनिस्टर उद्धव ठाकरे। कैपिटल क्या है? मुंबई। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, हाल ही में Arun Jaitley memorial sports complex की आधारशिला किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में रखी गई है? तो हाल ही में Arun Jaitley memorial sports complex जो बनने जा रहा है, Arun Jaitley memorial sport complex, इसकी आधारशिला किस राज्य या केंद्र शासित राज्य में रखी गई है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा option C, Jammu and Kashmir. तो जम्मू एंड कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा और जितेंद्र सिंह जो हैं क्या है, राज्य मंत्री हैं वर्तमान में स्वतंत्र प्रभार। और उत्तर पूर्वी क्षेत्र का विकास करने के लिए कठुआ के हीरानगर में Arun Jaitley memorial sport complex की ई आधारशिला रखी गई है। यहाँ पे आप देख सकते हैं डिटेल्स इमेज के माध्यम से डॉक्टर जितेंद्र सिंह, ठीक है। तो डॉक्टर जितेंद्र सिंह क्या है इसमें, लेफ्टिनेंट गवर्नर है जम्मू कश्मीर में, यानी जिसे बोलते हैं उपराज्यपाल, ठीक है। तो ये वर्तमान में है। तो हुआ क्या है कि जो है Arun Jaitley memorial sport complex की ये आधारशिला यहाँ पे रखी गई है और उत्तरी क्षेत्र में अपनी तरह का पहला बहुउद्देशीय खेल परिसर ये होगा और पूर्व वित्त मंत्री अरुण जेटली को श्रद्धांजलि देने के लिए इसको बनाया गया है। Arun Jaitley memorial sport complex बहुउद्देशीय आधारशिला है, यानी इसमें कई प्रकार के खेलों को रखा जाएगा, कई प्रकार के खेलों के के लिए बनाया गया है। तो अगर एग्जाम में पूछ लेता है कि हाल ही में Arun Jaitley memorial sport complex की आधारशिला किस राज्य में रखी गई है, तो जम्मू जम्मू एंड कश्मीर में रखी गई है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे। तो गाइस ये थी आज की करंट अफेयर। तो आप हमारा जो है टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, या आप इंस्टाग्राम ग्रुप पे जाके हमारे ग्रुप में पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, या वहाँ पे वीडियो आप देख सकते हैं, और फेसबुक फेसबुक ग्रुप पर आप ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आप नए हैं तो हमारे जो है यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो थैंक यू सो मच. और जो भी प्रॉब्लम्स हों हमारे वीडियो संबंधित आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। और अभी कुछ प्रॉब्लम्स हो रही हैं हमारे साथ भी, तो मैं उन प्रॉब्लम्स को इम्प्रूवमेंट कर, इम्प्रूव करने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है गाइस। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट करंट अफेयर में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच, जय हिंद।